देशव्यापी संपूर्ण लॉकडाउन होने के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने 31 मार्च को घोषणा की थी कि दिल्ली सरकार 1 अप्रैल से प्रतिदिन 10 से 12 लाख लोगों को खाना खिलाने की व्यवस्था कर रही है। मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने यह भी कहा था कि दिल्ली सरकार इसके लिए करीब 2800 केंद्र बना रही है और हर केंद्र पर प्रतिदिन पाँच पाँच सौ लोगों के खाने की क्षमता होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा था कि प्रत्येक दिन ढाई हजार स्कूलों और 250 रेन बसेरों में पाँच पाँच सौ लोगों को भोजन बांटना शुरू कर दिया गया है। लेकिन हकीकत में दिल्ली सरकार के ये दावे खोखले नजर आ रहे हैं। ना तो लोगों को पर्याप्त भोजन मिल रहा है और ना ही इन स्थानों पर social distancing और ना ही मेडिकल गाइडलाइंस का पालन हो रहा है। गौतमपुरी के एक स्कूल में ये नज़ारा साफ देखने को मिला।
कितने लोगों का खाना हर दिन आपके यहाँ पर आता है?
समथिंग 500 से 700 के समथिंग का आता है।
जबकि यहाँ बात करें तो हज़ार से डेढ़ हज़ार लोग खाना खाने के लिए आते हैं।
आते हैं, राइट।
तो आपने बताया नहीं कि 1500 लोग यहाँ पर आते हैं और खाना सिर्फ पाँच छः सौ लोगों का आता है।
ये सब बोला जाता है, जितना वहाँ से भेजा जाता है उतना यहाँ तो दिया जाता है।
यहाँ पर बनाने की कोई व्यवस्था नहीं है?
यहाँ से कोई व्यवस्था नहीं है, सब बाहर से आता है खाना।
तो जो ये कमियाँ हैं, हज़ार लोग जिनको पूरा नहीं हो पाता, उनके लिए क्या दूसरा अल्टरनेट है?
अल्टरनेट यहाँ पे कुछ नहीं है, जो आता है उसी में सब करा जाता है, उसके अलावा शाम को दिया जाता है जो भी।
इस तरह की अफरा तफरी सिर्फ गौतमपुरी के स्कूल में ही नहीं है। दिल्ली सरकार की भोजन वितरण योजना का हाल कमोबेश हर जगह ऐसा ही है। दिल्ली सरकार की राहत शिविरों की स्थिति भी ठीक नहीं है, जहां खाने के सामान की कमी से लेकर अन्य इंतजाम बेहद खराब हैं। हालांकि दिल्ली सरकार सोशल मीडिया पर खूब बढ़ा चढ़ाकर इसका प्रचार कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत इसके बिल्कुल उलट है।
लगभग ग्यारह सौ हज़ार लोग आते हैं, लेकिन उतनी मात्रा में खाना यहाँ आ नहीं पाता। हम कई बार डिपार्टमेंट को ये लिख चुके हैं कि लोगों के हिसाब से खाना कम आ रहा है, लेकिन उस पर कोई एक्शन हुआ नहीं अब तक।
दिल्ली में एनजीओ, गुरुद्वारा प्रबंधन और अन्य स्वयंसेवी संगठन बड़ी मात्रा में जरूरतमंद तक खाना पहुंचाने का काम दिल्ली सरकार से कई बेहतर तरीके से कर रहे हैं। अगर ये संगठन दिन रात गरीबों तक नहीं पहुंचते तो स्थिति काफी बदतर हो सकती थी।
कि जितने लोगों को यहाँ पर खाना दिया जाता है उनसे ज़्यादा लोग यहाँ पर बिना खाने के रह जाते हैं या वंचित रह जाते हैं। तो दिल्ली की Government जो सोशल मीडिया पर इतनी एक्टिव रहती है, वो ज़मीनी स्तर पर अगर उसकी पॉलिसी की बात करें तो उसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ी खामियां नज़र आती हैं। दिल्ली से कैमरामैन मनोज के साथ विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.